दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। और आज हम लोग जो यूपी में ITI instructor, जिसे हम लोग अनुदेशक भी बोलते हैं, उसकी जो वैकेंसी आई है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। और आपको भी पता है कि जो ये भर्ती प्रक्रिया आ, सरकार की तरफ से निकाली गई है ये सही नहीं है। इनको भर्ती करनी भी है या नहीं करनी है, सिर्फ ऐसा नोटिफिकेशन निकाल दिया है, क्योंकि जो भी इसमें रूल और रेगुलेशन जो लागू किए गए हैं वो काफ़ी हद तक सही नहीं है, ठीक है। तो क्या रूल और रेगुलेशन है, क्या क्वालिफिकेशन है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ क्या करना है आपको उसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि कल नोटिफिकेशन इसका आया था तो मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको पहले ही सारी जानकारी दे दी थी, ठीक है। 2504 पद यहाँ पे ITI अनुदेशक के निकाले गए हैं। और अगर अर्हता की बात करें, क्या क्या क्वालिफिकेशन इसके लिए मांगी गई है, तो सबसे पहली बात तो जो इन्होंने लगा दिया है कि पीटी पीटी एग्ज़ाम आप अगर क्वालिफाई हैं, यानी कि क्वालिफाई का मतलब पीटी एग्ज़ाम आपने दिया है, आपके कुछ भी 10 20 50 नंबर हैं तो आप इसमें जो है भाग ले सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि सी I T S compulsory है। काफ़ी लोग को यही नहीं समझ में आ रहा है कि सी I T S compulsory है या नहीं। हालांकि मैंने नोटिफिकेशन के माध्यम से बताया और इसके पहले भी मैंने आपको बताया कि सी I T S compulsory है। जहाँ पर ट्रेड वाइज वैकेंसी दी हुई है वहाँ पर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको दिखेगा एक अनिवार्य अर्हता, ठीक है। अनिवार्य मतलब भैया ये अर्हता अनिवार्य है जहाँ पर आपसे N C I C certificate मांगा गया है। तो जो लोग सी I T S complete कर लेते हैं उनको जो सर्टिफिकेट मिलता है उसी सर्टिफिकेट का नाम है N C I C certificate. और यहाँ पे इसमें लिखा गया है अनिवार्य, यानी कि ये चीज़ अनिवार्य है। सिलेक्शन प्रोसेस में भी आपका 20% वेटेज आपका सी I T S marks का होने वाला है। तो सी I T S भैया अनिवार्य है। जो लोग को नहीं समझ में आ रहा है फिर से मैं बता दूं कि सी I T S इसमें कंपलसरी कर दिया गया है। तीसरा चीज़ है आपका एक्सपीरियंस, ठीक है। BTech वालों के पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, DIPLOMA जिनके पास है उनके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, और जिनके पास ITI है उनका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जिन लोगों को एक्सपीरियंस की क्लैरिटी नहीं है, कैसा एक्सपीरियंस होना चाहिए, प्राइवेट होना चाहिए, गवर्नमेंट होना चाहिए, टीचिंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए या कहीं प्राइवेट जॉब का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के रखा हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाके उसको देख लीजिएगा कि एक्सपीरियंस का क्या क्राइटेरिया गवर्नमेंट की तरफ से रखा गया है, और अगर प्राइवेट एक्सपीरियंस होना चाहिए तो उसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। अब देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो इतनी कंडीशंस लगाई गई हैं, इसको, इस कंडीशंस को फुलफिल करने वाले जो छात्रों की संख्या है बहुत ही कम है। क्योंकि अगर हम लोग बात करें, मैं भी एक टेक्निकल छात्र हूँ, मैंने भी मैकेनिकल से DIPLOMA कर रखा है, तो जो लोग कोर टेक्निकल जॉब की तैयारी करते हैं, ठीक है, जैसे जेई वगैरह हो गया या अपनी टेक्निकल फील्ड से जुड़ी कोई भी प्रिपरेशन करते हैं, तो वो नॉन टेक्निकल भर्ती से उनसे मतलब नहीं होता है।
तो भैया पीटी का फॉर्म आया, अगर मैं मान लीजिए मैं टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करता हूँ तो मुझे पीटी से क्या मतलब है, क्योंकि इन्होंने कहा था ग्रुप सी की भर्तियों में लागू होगा, उसमें किसी भी तरह का टेक्निकल या नॉन टेक्निकल नहीं लिखा था। दूसरी चीज़ जो दिसंबर के आसपास आप लोगों को पता होगा, दिसंबर के आसपास नहीं, थोड़ा सा पहले ही जुलाई अगस्त के आसपास कैलेंडर जारी किया गया था यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से। उस कैलेंडर में जो भर्ती इन्होंने दी गई थी पीटी के थ्रू कौन कौन सी भर्ती कराएंगे, उसमें कहीं भी अनुदेशक भर्ती का नाम नहीं था। जैसे कि जो कैलेंडर इन्होंने जारी किया था उसमें लेखपाल की भर्ती थी, आशु लिपिक की भर्ती थी, स्टेनो की भर्ती थी, ठीक है, इसी तरीके से क्लर्क की भर्ती थी, महिला एएनएम की भर्ती थी, लेकिन कहीं पर भी उसमें ये नहीं लिखा गया था कैलेंडर में कि अनुदेशक की भर्ती जो आएगी उसमें भी पीटी लागू होगा। तो सबसे पहली बात तो यह है कि पीटी जो इनकी तरफ से लागू किया गया है ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि इस तरह का और जो टेक्निकल छात्र है उसे नॉन टेक्निकल से कोई मतलब ही नहीं है। वो तो भैया ये इंतजार कर रहा है कि जब अनुदेशक की भर्ती आएगी मैं फॉर्म भरूंगा, लिखित परीक्षा दूंगा, सी I T S मेरा कंप्लीट है, एक्सपीरियंस कंप्लीट है, तो मुझे पीटी से क्या मतलब, नॉन टेक्निकल एग्जाम से मुझे क्या मतलब। तो ये जो अर्हता इनकी तरफ से मांगी गई है ये बिल्कुल गलत है। दूसरी चीज़, सी I T S को जो अनिवार्य किया गया है, मान लीजिए सी I T S की अनिवार्यता तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे लिख दिया गया है N C I C certificate, अनिवार्य अर्हता में इन्होंने लिख दिया है एन सी आई सी सर्टिफिकेट। और पिछले दो दो साल से जो सी I T S छात्र कंप्लीट कर भी चुके हैं, पिछले दो साल से भी उनको सर्टिफिकेट अभी तक नहीं मिल पाया है। तो मान लीजिए आपका सी I T S complete है लेकिन आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, तो आप कैसे इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे बस ये होना चाहिए कि आपका सी I T S होना चाहिए और आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी है तो वो भी चल जाएगा। N C I C certificate नहीं है, अभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं मिला है तो भी आपका काम चल जाएगा। तो ये कंडीशन इनकी अभी तक, वो तो फॉर्म जब अप्लाई करेंगे तो आपको पता चल जाए, चलेंगी चीज़ें क्लियर होंगी कि कैसा सर्टिफिकेट यहाँ पर मांगा गया है। तीसरी चीज़ है एक्सपीरियंस। तो एक्सपीरियंस का भी कोई वैल्यू नहीं है, एक्सपीरियंस भी नहीं मांगा जाना चाहिए। ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप भारत सरकार की गाइडलाइन देखेंगे तो उनकी तरफ से एक न्यूनतम योग्यता होती है किसी भी किसी भी कॉलेज में पढ़ाने के लिए। जैसे कि अगर आप बात करें ITI कॉलेज में आपको पढ़ाना है तो आपके पास जो न्यूनतम योग्यता है वो DIPLOMA होनी चाहिए विदाउट एक्सपीरियंस। बी DIPLOMA कॉलेज में आपको पढ़ाना है तो अगर आपने BTech किया है, आपके पास एक्सपीरियंस है या नहीं है, आप वहाँ पे पढ़ा सकते हैं, क्योंकि मैंने भी अपने कॉलेज में जो है पढ़ाया हुआ है इस तरीके से, ठीक है। तो मान लीजिए आप भैया एक्सपीरियंस ले लो, C I T S certificate ले लो, लेकिन पीटी तो ना लो। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको Twitter पे इसके खिलाफ कैंपेन चलाना है, क्योंकि ये भर्ती तो हंड्रेड परसेंट कोर्ट में जाने वाली है, ठीक है। परेशान नहीं होना, जिन लोगों का है सभी चीज़ें कंप्लीट है उनसे भी मैं कहूँगा कि भाई आप थोड़ा सा सब्र रखें, क्योंकि जिन लोगों का नहीं कंप्लीट है उनको भी मौका मिलना चाहिए। देखिए जो चीज़ गलत है वो गलत है, ठीक है। पीटी की अनिवार्यता यहाँ पर किसी भी तरीके से संभव नहीं है। मान लीजिए आप सी I T S ले लीजिए, एक्सपीरियंस ले लीजिए, लेकिन पीटी यहाँ पर कंपलसरी नहीं होना चाहिए।
ठीक है। तो और भी जो टीचर्स हैं, जैसे कि अभिषेक अभिषेक सर हैं, उनकी तरफ से ट्विटर पर कैंपेन चलाया जा रहा है। हम लोग उस कैंपेन को ज्वाइन करेंगे। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ट्विटर का। ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें, अभी से ट्वीट करें, ऐसा नहीं कि कोई टाइमिंग है, क्योंकि हमारे लोग की संख्या क्या होती है, कम होती है। कोई अदर वैकेंसी नॉन टेक्निकल होती है तो उसका एक टाइम दे दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो है नंबर ऑफ़ स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा होते हैं। लेकिन यहाँ पे जो इंस्ट्रक्टर की पोस्ट वाले छात्र होते हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा नहीं होती है कि एक टाइमिंग पर हम लोग ट्वीट करें। तो अभी से आप ट्वीट करना शुरू करिए। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ट्विटर का। अगर आप ट्वीट लिख नहीं सकते हैं तो कम से कम उसको रीट्वीट करिए, ठीक है। और ये भर्ती कोर्ट में जाने वाली है, ठीक है, क्योंकि भाई जो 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 चार साल पाँच साल से वैकेंसी तो आती नहीं, चार चार पाँच पाँच साल बाद जो वैकेंसी आएगी, जो इंतज़ार कर रहा है इसका, और जिसने पीटी नहीं किया वो हंड्रेड परसेंट कोर्ट में जाएगा, ठीक है। और सरकार को भर्ती नहीं करनी है, इसीलिए इस तरह की जो अर्हता है वो लागू की गई है, क्योंकि उनको भी पता है कि ये वैकेंसी कोर्ट में जाने वाली है, ठीक है। तो जो लोग की अर्हता कंप्लीट है, क्वालिफिकेशन कंप्लीट है, वो भी सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें। और देखते हैं कि आगे हम लोग क्या हो सकता है। इससे जुड़ी अगर कोई अपडेट आती है, कोई अन्य समाचार आता है, तो मैं वीडियो के माध्यम से आपको देता रहूँगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको कुछ जो ये चीज़ें हैं क्लियर हुई होंगी। क्या करना है आपको, ट्विटर कैंपेन चलाना है, ये भी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। और भर्ती कोर्ट में जाएगी, ये भी मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कर सकता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल नहीं Subscribe किया तो चैनल Subscribe जरूर कर लीजिए, ताकि ऐसी वीडियोज आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।